सोलन जिले में स्वाइन फ्लू थमने का नाम नहीं ले रहा है। अभी तक पूरे जिले में 200 के करीब स्वाइन फ्लू के संदिग्ध मरीजों की संख्या पहुंच चुकी है और 21 मामलों में स्वाइन फ्लू होने की पुष्टि हुई है, लेकिन अस्पताल प्रशासन की बड़ी लापरवाही सामने आ रही है। गौरतलब है कि अभी तक जिला अस्पताल सोलन में इसकी जांच की व्यवस्था नहीं हुई है। सोलन में स्वाइन फ्लू से प्रभावित लोगों को जांच के लिए या तो सीआरआई कसौली या आईजीएमसी शिमला जाना पड़ रहा है। बीते दिन भी सोलन अस्पताल से कुल सात मामले आईजीएमसी भेजे गए हैं। इससे स्वास्थ्य विभाग अलर्ट पर आ गया है, लेकिन इसकी जांच की कोई सही व्यवस्था यहां नहीं है। प्रभावित सैंपल लेकर उन्हें आईजीएमसी शिमला भेजा जाता है और उसके बाद ही इस बीमारी का पता लगता है। गौरतलब है कि सोलन अस्पताल में सोलन, शिमला, सिरमौर के मरीज अपना इलाज करवाने आते हैं। रोजाना एक हजार के करीब मरीजों की ओटीपी होती है, फिर भी सुविधाओं के नाम पर अस्पताल में नाममात्र मशीनें व टेस्ट ही उपलब्ध हैं।